आज हम बात करेंगे कि हम होली के रंगों से अपनी स्किन का बचाव कैसे कर सकते हैं क्योंकि यह chemicals होते हैं और इनके अपने रियक्शन सोते हैं तो definitely हम हमफुल होते हैं बट हम होली को उंजोई कर सके हैं और अजनी करसे और एकने कालर से और यह क्लर्स अपने खर पर बना सकते हैं जो कि हमारी स्किन को और डाल कोई हम नहीं करेंगे, उनके कोई साइड एफेक्स नहीं होंगे जैसे फॉर एन एक्जम्पल आप एक ड्राइ बना सकते हो जैसे आप कॉन फ्लार में जो एडिबल कलर्स होते हैं वो डाल कर आप ड्राइ बना सकते हो अगर आपको wet colors या watercolors बनाने तो आप beetroot को भी great करके उसका भी beautiful watercolour बना सकते हो which is not harmful और rather I would say अगर आप beetroot का watercolour डालेंगे अपने हेर पे so it'll be a very nourishing thing for your hair अब 2nd March को हो ली है हमें make sure कर लेना चाहिए कि अभी हम waxings ना कराएं और अगर हमारे थोड़े से ingrown hair हैं भी सही तो we should leave them there only and moreover I would say कि हमें scrub और कुछ भी ऐसा अभी नहीं करें जिससे कि हमारे skin exfoliate हो क्योंकि then color की penetration जादा deep हो जाएगी but what you can do right now, you can do good moisturizing of the skin you can use few packs so that हम अपने pores को close करके रखे और हम अपनी skin को nourish करके रखे तो होली से पहले make sure कि आप अपने hair पे अच्छी सी conditioning करें like you can make homemade conditioner, banana, methi dana, dal chini उसमें pack पना कर आप लगा सकते हो और face पे आप मुल्तानी मिठी लगा सकते हो उसमें आप cucumber juice and you can put potato juice also जो की pigmentation से भी बचाएगा और आपके color को नीच भी करेगा and then you are well prepared for होली अगर आपके skin oily है तो आप उसमें तेल ना लगाएए क्योंकि that will further damage your skin आप अगर oily skin वाले हैं तो आप aloe vera gel लगाएए और बहुत सारे options हैं like say आप other juices भी लगा सकते हो like cucumber juice and potato juice but हाँ अगर आपके skin dry है तो definitely आप सरसो का तेल भी लगा सकते हो नारेल का तेल भी लगा सकते हो जो भी घर में चीज़ें उपलब्त है या एक हर में कोई भी cream पड़ी उसमें डाल कर सकते हैं नहीं तो simple है आप aroma oil लीजिए उसमें आप नमक और चीनी मिलाएए नहीं तो cucumber juice लीजिए and you can do good scrubbing वो बहुत अच्छा exfoliator भी है जैसे कि हम kiwi खाते हैं face पे आप उससे scrub कीजिए it's like a good bleach also आप अपने सारे होली के कलर को कीवी से भी हटा सकते हैं oat आज़ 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 सब खाते हैं because it's a healthy thing और आप oats में थोड़ा सा milk मिलाएए उसमें थोड़ा सा सैफ्रॉन मिलाएए और उसमें हलका सा drops of maybe orange मिलाकर आप उससे अपनी skin को scrub कर सकते हैं उससे भी आपका होली का कलर निकल जाएगा कितनी पार ऐसा होते है कि खेलते खेलते हमारी आँखों में होली का कलर चला जाता है तो आपको घबराने की ज़ुरत नहीं है आप थोड़ा सा ठंडे पानी से मोध होई है और उसके बाद आप रोज वाटर डालके अपनी आखों को साफ कर सकते हैं मैं पृती सेथ, wellness and skin expert, लोकमत के सभी व्यूवर्स को होली की बहुत बहुत शुब कामनाएं देती हूँ प्ले सेथ, होली और लेका और लेका लूवर्स कोई अपनाएं लेका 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 लूवर्स को अब्सके लाइज अगले इस ताम